हेलो दोस्तों, welcome to our polytechnic semester classes. जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर के अंदर मैं आप सभी को सिलेबस के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। और किस चीज़ के सिलेबस के बारे में मैं डिस्कस करूँगा, यहाँ पर मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट एंड मेजरमेंट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है mim. और ये आप सभी को chemical Engineering फ़र्स्ट semester में पढ़ाया जाता है इन diploma. किसके अंदर पढ़ाया जाता है दोस्तों? diploma के अंदर। mim आप, आप diploma के अंदर पढ़ते हैं। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो सिलेबस है इसमें मैं दो सिलेबस डिस्कस करता हूं, एक bteup के द्वारा जो bteup ने दिया है अपने द्वारा, और अकॉर्डिंग टू माई, मतलब दोस्तों जो हर बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं मैं उसको भी आप उसको भी आप सभी के साथ डिस्कस कर दूंगा। दोस्तों मेरा कहने का मतलब इतना ही है कि मेरे पास एक साल का एक्सपीरियंस है, मतलब mim में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और पूछे जाएंगे, मुझे ये सब पता है। तो दोस्तों आप सभी को कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ अगर आप चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए और लास्ट तक वीडियो के बने रहिएगा। हंड्रेड परसेंट आप fifteen out of forty plus marks obtain करेंगे diploma के अंदर। तो दोस्तों ये जो measuring instrument and measurement means mim का सिलेबस है, इसको मैं bteup के अकॉर्डिंग डिस्कस करने वाला हूँ। मतलब जो भी bteup ने सिलेबस को दिया है मैं उसी को बताने वाला हूँ। तो bteup के द्वारा सिलेबस दिया गया है, इसमें सबसे पहला फर्स्ट चैप्टर आपका आता है introduction and classification of instrument. ठीक है दोस्तों, उसके बाद आता है प्रेशर मेजरमेंट। उसके बाद जो थर्ड चैप्टर आता है वो आता है आप सभी का टेम्परेचर मेजरमेंट। फोर्थ चैप्टर आता है आप सभी का लिक्विड लेवल मीटर, और उसके बाद फिफ्थ चैप्टर आता है आप सभी का मास एंड वेट मेजरमेंट। तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि इसके सारे वीडियो लेक्चर्स मैं आप सभी को प्रोवाइड करा दूंगा और आई थिंक प्रोवाइड करा भी दिया हूँगा, तो आप सभी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक प्रोवाइड कर दी जाएगी। और दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि ये सारे जितने भी ये दिए गए हैं आप सभी को यहाँ पे जितने भी टॉपिक ये सारे दिए गए हैं, इसमें से सिर्फ और सिर्फ पहले चैप्टर से ऐसे पांच टॉपिक हैं जिनसे हर बार ऑब्जेक्ट मतलब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और ऐसा ही दोस्तों सेकंड, तो दोस्तों ये है आप सभी के fifty out of fifty marks पाने का एकदम ज़बरदस्त तरीका। तो दोस्तों कहने का मतलब यही है कि ये जो सिलेबस मैं बता रहा हूँ, अगर ये सिलेबस आप पढ़ के जाते हैं पेपर देने तो हंड्रेड परसेंट मैं कह रहा हूँ कि आपका फिफ्टी में से फिफ्टी मार्क्स आ सकता है। तो देखिए दोस्तों, introduction and classification of instrument में आप सभी से सबसे पहला क्वेश्चन यही पूछा जाएगा, importance of instrument in chemical process industry.
पहला क्वेश्चन यही होता है दोस्तों। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं पेपर की लिंक प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। कहने का मतलब ये है दोस्तों, मैंने पेपर भी डिस्कस किया है mim का, तो उसमें मैं आप सभी को बताया हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन उस पेपर में आपको यही क्वेश्चन मिलेगा, ये क्वेश्चन आपको सबसे पहला क्वेश्चन मिलेगा, importance of instrument in chemical process industry. उसके बाद कौन सा क्वेश्चन पूछा जाता है, general classification of industrial instrument. तो दोस्तों जनरल क्लासिफिकेशन इंडस्ट्रियल इंस्ट्रूमेंट का क्या हुआ है इसके बारे में है। उसके बाद इंडिकेटिंग टाइप चार्ट रिकॉर्डर के बारे में आता है दोस्तों। ये सारे टॉपिक के आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये पहला चैप्टर है, ये देखिए दोस्तों, ये पहला चैप्टर है। पहले चैप्टर का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सिर्फ और सिर्फ आपको इतने ही टॉपिक पढ़ने हैं और आपको किसी भी तरीके की टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आप सभी को चैप्टर वाइज, जी हाँ दोस्तों, एक एक चैप्टर की वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा और उस एक चैप्टर की वीडियो लगभग आपकी 30 से 45 मिनट की होगी। और मैं गारंटी दे रहा हूँ दोस्तों, अगर आप उस चैप्टर की पूरी वन शॉट वीडियो पढ़ के पेपर देने जाते हैं तो आपका 40 और 45 मार्क्स कहीं नहीं गया है। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा आप सभी को कि ये सारे पहले इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर आप अभी अभी लेक्चर देखना चालू किए हैं और अगर आप लेक्चर देख चुके हैं तो आपको सिलेबस देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप सिर्फ और सिर्फ लेक्चर को देखिए। ये प्रेशर एंड वैक्यूम गेज है, ये थर्मोमीटर एंड पायरोमीटर है दोस्तों। इससे 100% इस चैप्टर से क्या होता है दोस्तों, 100% तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं और तीन क्वेश्चन कितने मार्क्स के हो गए दोस्तों, 15 मार्क्स के। ठीक है दोस्तों, मैं आप सभी को बता रहा हूँ, मैं अभी जब पढ़ाने लगूँगा जो लेक्चर्स आएंगे मेरे उसको आप देख लीजिएगा, उसमें देखिएगा। इस, इस फोर्थ चैप्टर से आपको 10 मार्क्स के क्वेश्चन मिलेंगे। दोस्तों अगर आप सभी को नहीं पता है तो मैं आप सभी को बता दूं कि 5 मार्क पर क्वेश्चन होते हैं। कितने क्वेश्चन होते हैं, 5 मार्क। आप सभी को 15 क्वेश्चन दिए जाते हैं, जिसमें से 5 का सेट होता है वो, हाँ, प-, हर 5 में कितने क्वेश्चन आते हैं, 3 क्वेश्चन होते हैं। करने कितने होते हैं, 2 क्वेश्चन करने होते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर से मैं बता दूं क्या होता है दोस्तों, 15 क्या होते हैं, 15 क्वेश्चन आते हैं, ठीक, और एक एक सेट बना होता है, एक सेट के अंदर 3 क्वेश्चन होते हैं और 3 में से करना कितना होता है, 2 क्वेश्चन करना होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया सिलेबस। अब दोस्तों आप सभी को कुछ नहीं करना है, आपके स्क्रीन एंड पे क्या आ जाएगा, वीडियो लेक्चर आ जाएगा। उस वीडियो लेक्चर को देखना चालू करिए और अपनी तैयारी और भी अच्छे से करिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक पेपर डिस्कशन की वीडियो नहीं देखे हैं, जो अभी आपकी स्क्रीन के सामने दिखाई दे रही है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके भी लिंक प्रोवाइड करी गई है, आप जाके वहां से देख सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। इस लेक्चर को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। जय हिंद, जय भारत।